गाइज, एफआईडीआई का डेटा आ गया है, तो क्या आप लोगों ने यह डेटा देखा है? देखिए, आज एफआई ने बहुत बड़ी बिकवाली की है और इंडेक्स ऑप्शंस में आप देखेंगे तिरानवे हज़ार करोड़ रुपए के आसपास की बिकवाली करके गए हैं। और जब आप इंडेक्स ऑप्शंस पर क्लिक करके देखेंगे तो आप शॉक हो जाएंगे कि nifty 50 से ही ये सबसे बड़ी बिकवाली की गई है। देखिए, एफआई अभी तक nifty ऑप्शंस में बहुत ज़्यादा खरीदारी कर रहे थे और सबसे बड़ी खरीदारी इन्होंने जो की थी वह की थी 30 नवंबर के दिन। nifty 50 में छब्बीस हज़ार करोड़ रुपए के आसपास की खरीदारी की गई थी। तो अगले दिन हमें मार्केट में एक ट्रेंडिंग मूवमेंट देखने के लिए मिल गया था। तो अभी के दिन मार्केट में nifty 50 से सारा पैसा एफआई ने एग्जिट कर लिया है, तो कहीं ना कहीं nifty अब हमें डाउन ट्रेंड में देखने के लिए मिल सकता है। तो चलिए चार्ट पर समझते हैं कि किस तरीके से हम nifty और bank nifty में ट्रेड कर सकते हैं। सबसे पहले bank nifty को समझेंगे। देखिए, bank nifty में हमारे पास दो लेवल हैं। पहला हमारा लेवल है 46,952 और दूसरा लेवल है 46,776। देखिए, अगर मार्केट 46,952 के ऊपर निकलता है तो यहाँ पर हम एक बाइंग साइड के लिए अपनी पोजीशंस को क्रिएट कर सकते हैं और साथ में अगर bank nifty 46,776 के नीचे निकलता है तो हम अपनी पोजीशंस को सेल साइड के लिए एग्जीक्यूट कर सकते हैं। और हमारा टारगेट होगा कि हमने जो भी फंड यहाँ पर एग्जीक्यूट किया है हम उस फंड का करीबन यहाँ पर 10 से 20% जनरेट करें प्रॉफिट और इस मार्केट से एग्जिट हो जाएं। तो चलिए अब बारीकी से हम nifty को भी समझते हैं कि nifty में कौन से लेवल्स हमारे लिए सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम कर सकते हैं। देखिए, जैसा हम लोगों को पता चल गया है कि एफआई ने एक बहुत बड़े पैसे की बिकवाली की है, तो हमें यह चीज़ ध्यान रखनी है कि nifty 50 में से जिस साइड भी एफआई ने अभी तक अपना सारा पैसा इन्वेस्ट करके रखा था, अब उन्होंने वह सारा पैसा एग्जिट कर लिया है। यानी कि वह कहीं ना कहीं अब मार्केट में इंटरेस्टेड नहीं होने वाले हैं कि nifty को वह वापस से एक अपसाइड की तरफ मूव कराएं। तो हमें अब प्रॉफिट बुकिंग nifty के अंदर देखने के लिए मिल सकती है। देखिए, हमारे पास तीन लेवल है nifty 50 में। पहला लेवल हमारा आता है 20,936, अगला लेवल आता है इसके बाद हमारा 20,901 और उसके बाद लेवल आता है 20,861। देखिए, जैसे ही मार्केट यहाँ पर हमारा 20,936 के ऊपर निकलेगा तो हम यहाँ पर बाइंग अपॉर्चुनिटी फाइंड कर सकते हैं और मार्केट के साथ कंटिन्यू हो सकते हैं। लेकिन अगर मार्केट इसी लेवल के आसपास ओपन होता है तो यहाँ पर मार्केट में हमें सेलिंग प्रेशर देखने के लिए मिल सकता है। हमारा टारगेट होगा 20,901 और अगर 20,901 का भी मार्केट कल के दिन ब्रेकडाउन करता है तो यहाँ पर हमें बड़े लेवल पर सेलिंग देखने के लिए मिल सकती है। पहला टारगेट होगा हमारा 20,861 और अगर यह लेवल का भी ब्रेकडाउन होता है तो वापस से हमें और भी बड़े लेवल पर nifty 50 के अंदर सेलिंग देखने के लिए मिल सकती है। तो प्लीज़ आप लोग ध्यान रखिएगा कि यह तीन लेवल हमारे लिए बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट और स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम करने वाले हैं और हमें एफ I D I ने भी बहुत सपोर्ट किया है इस डेटा के बेस पर, तो मैं उन लोगों को भी thank you बोलना चाहता हूं और कल के दिन मार्केट से एक अच्छा प्रॉफिट बन सकता है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।